नमस्कार, मैं हूं Amish Devgan. आज हम बेहद खास शख्स के साथ Aar-Paar की टक्कर करने वाले हैं, क्योंकि बिहार के इस लाला ने दिल्ली में परचम लहरा दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और BJP अध्यक्ष अमित शाह ने इन्हें दिल्ली में बड़ी जिम्मेदारी सौंपी और एमसीडी चुनाव में आम आदमी पार्टी का पत्ता साफ करके ये दिल्ली के नए दबंग बन चुके हैं। और आज जनता के बीचों बीच मनोज तिवारी के साथ होगी Aar-Paar की टक्कर, जो मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है। मनोज तिवारी साहब, आपका स्वागत है। Bihar Ke Lala, दिल्ली का दबंग, आपने दो साल पुरानी Arvind Kejriwal सरकार के छक्के छुड़ा दिए इस चुनाव के अंदर। लक्ष्य था दो सौ दो का, दो सौ दो का, दो सौ दो का लक्ष्य आप लेके चल रहे थे, लेकिन आए एक सौ इक्यासी, लेकिन आम आदमी पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया।
असल जी दो सौ दो। वैसे आपका नाम Amish Devgan है और ये सुनते ही दबंग याद आता है। <laughs> तो आपको मैं बहुत पसंद करता हूँ अमीश भाई। और टू not to मेरा ज़रूर एक टारगेट था, क्योंकि हमेशा जीवन में टारगेट बड़ा रखिए तभी आप उसके आसपास पहुँचते हैं। मैं दबंग नहीं हूँ, मैं बहुत ही साफ गोई से सोचने वाला, बोलने वाला और पॉजिटिविटी के साथ चलने वाला एक इंसान हूँ। और ये जो भी जीत है ये नरेंद्र मोदी जी के तीन साल के कार्यकाल, अमित शाह जी के लोगों से जुड़ करके उनके घर घर तक पहुंचाने वाली योजना शैली, नीतियों की, BJP के कार्यकर्ताओं की मेहनत और दिल्ली के प्यार की जीत है भैया। हम इसको स्वीकार करते हैं और आज स्टूडियो में बैठे सभी लोगों को भी आपको नमस्कार करते हैं, सबको प्रणाम करते हैं।
अच्छा चलिए, अब आपकी प्रधानमंत्री से बहुत बात बातें होती होंगी, अमित शाह से बहुत बात होती होगी, मैं उस पर नहीं जाना चाहता क्या बात होती है, लेकिन इस जीत के बाद, क्योंकि मेरी जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री ने आपको जीत के बाद फोन किया था, संदेश क्या दिया था?
बिल्कुल ठीक कहा आपने, सारी बातें तो नहीं बता सकते, लेकिन उन्होंने एक जो प्रमुख बात कही, उन्होंने उसको ट्वीट भी किया है अक्षरशः। नरेंद्र मोदी जी का कहना करना, अंदर बाहर सब कुछ क्रिस्टल क्लियर है, पारदर्शी है। उन्होंने कहा दिल्ली टीम BJP को कड़ी मेहनत के लिए बधाई। हमने उनको फोन पे कहा कि सर आपके काम चल रहे हैं। बोले नहीं, दिल्ली BJP टीम की कड़ी मेहनत का यह नतीजा है। और उन्होंने बाद में थोड़ी देर बाद उसको ट्वीट भी किया।
आपको लगता है Arvind Kejriwal का दिल मैला है?
थोड़ा मोड़ा नहीं, बहुत ज्यादा मैला है।
क्यों क्यों क्यों? वो तो कहते हैं कि मेरे से ज़्यादा ट्रांसपेरेंट इंसान कोई नहीं है, मैं साफ़ सुथरी राजनीति के लिए धरती पर आया हूँ, दिल्ली में आया हूँ, मैं पॉलिटिक्स को क्लीन करने के लिए सिस्टम को आया हूँ।
देखिए, मैं मैं इसलिए कहता हूं कि बहुत ज्यादा मैला है क्योंकि मुख्यमंत्री के पद पे बैठ करके लोगों को अपने प्रदेश की ईंट से ईंट सजाना चाहिए। वो कहते हैं मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा। मुख्यमंत्री के पद पे बैठ करके लोगों को जिंदगी बांटना चाहिए। वो कहते हैं BJP को वोट दिया तो मैं डेंगू चिकनगुनिया छोड़ दूंगा। इसलिए मैं उनको मैला बोल रहा हूं कि लोगों को बिजली पानी का दाम बढ़ाने का वादा किया, अब कहते हैं BJP को वोट दिया तो बिजली पानी का दाम बढ़ा दूंगा। आशा किरण शेल्टर होम में सुप्रीम कोर्ट कहता है कि वहां के लोगों की स्थिति खराब है, वहां गवर्निंग काउंसिल बनाओ, और वहां पे सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानते हैं और दो महीना में ग्यारह लोग भूख से मर जाते हैं।
जी।
अगर मैं दिल को मैला ना कहूं तो क्या कहूं मेरे भाई।
नहीं, एक बात बताइए, Arvind Kejriwal कहते हैं कि ये मनोज तिवारी की जीत नहीं है, अमित शाह की जीत नहीं है, नरेंद्र मोदी की जीत नहीं है, BJP की जीत नहीं है, ये तो ईवीएम की जीत है। ईवीएम ने कुछ ऐसा करा कि UP से लेकर दिल्ली तक कमल खिल रहा है। नहीं, ईवीएम में कुछ हो रहा है क्या?
नहीं देखिए, ईवीएम नहीं हो रहा है इधर Arvind Kejriwal के कुछ ईवीएम में कुछ गड़बड़ी होती है तो ठीक कर दी जाती है, लेकिन
ईवीएम मैलफंक्शनिंग नहीं है, आप कह रहे हैं कि Arvind Kejriwal की मैलफंक्शनिंग है।
वो उनके दिमाग में फंक्शन इन्फेक्शन है। देखिए वो कैसे, अगर ईवीएम में गड़बड़ी है तो हम पंजाब में क्यों हार जाते? अगर ईवीएम में गड़बड़ी है तो हम तमिलनाडु में क्यों हार जाते? और ईवीएम में हम गड़बड़ी कर सकते हैं तो मेरी केंद्र में सरकार थी, आप दिल्ली में सत्तर में सड़सठ सीट कैसे जीत जाते? आपको जब ईवीएम,
वो कहते तब पता नहीं था इनको कि इतना बुरा हाल होगा, इस वजह से ऐसी स्थिति थी। ये तर्क देते हैं वो।
अब क्या है ना कि ये जनता का अपमान है, जनादेश का अपमान है। ये जब जब ऐसी बातें कहेंगे ना, अटल जी कहते थे कि छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता और टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। ये जनता है, ये जनता है, सदियों की ठंडी बुझी राग सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहनी इतराती है, दो राह समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है।
क्या आपको लगता है, मेरा अगला सवाल इसी से इसी से जुड़ा हुआ है, क्या आपको लगता है कि ये, क्योंकि Arvind Kejriwal, आपने ये एक स्टेटमेंट भी दिया और Arvind Kejriwal ने खुद इसको रेफरेंडम का नाम दिया और आपने एक स्टेटमेंट दिया एमसीडी के चुनाव Arvind Kejriwal पर रेफरेंडम है, उनको राइट टू रिकॉल के तहत इस्तीफा दे देना चाहिए, जनता ने केजरीवाल को नकार दिया है दिल्ली में, इसलिए उन्हें अब कुर्सी पर रहने का कोई अधिकार नहीं है। मनोज तिवारी,
देखिए ये आपने बनाया है ना, ये ये जो है, समझ लीजिए ये दिल्ली है, उसी दिल्ली में पूरे पूरे दिल्ली में एमसीडी का चुनाव है और उसी दिल्ली में पूरा सत्तर में सड़सठ सीट लाए थे।
जी जी। जी।
तो जब उतने में सड़सठ आयल तोहरा के, तो उतने में नकार दलस तो जा। मेरा, मैं सॉरी मैं Bhojpuri बोल दिया, मेरी, मेरी माँ की भाषा है, कभी कभी मेरी
नहीं, भोजपुर के लोग भी बहुत सारे देख रहे हैं हमें।
जी जी अच्छी बात, सॉरी मतलब वो आदत में है ना। तो, तो मेरा ये कहना है कि जब आप उतने ही दिल्ली में आप सत्तर विधानसभा में सड़सठ सीट लाए और दो सौ बहत्तर में सड़सठ वार्ड नहीं आ रहा है। अब मनोज तिवारी को क्या कहना है? आपने ही तो Arvind Kejriwal जी कहा था ना कि राइट टू रिकॉल। कल आप अन्ना हजारे जी का डायलॉग सुने, अन्ना हजारे ने क्या कहा? जिस व्यक्ति के लोकप्रियता को भुना करके आप बैठ गए उस गद्दी पे, आप कितने लोगों को डिच करोगे? आपने अन्ना को डिच कर दिया। आज अन्ना को जब पूछा गया आप क्या कहना चाहते हैं अपने चेले के लिए, बोले खबरदार वो मेरा चेला बनने लायक नहीं है। गुरु ने ऐसी बात कह दी, साथियों ने साथियों को छोड़ दिया, एक एक सीढ़ी जैसे लगता इतना डिच करने वाले व्यक्ति साथियों के बल पे आगे गए, साथियों को लात मारे, आगे बढ़ते गए। जो भी अच्छी बात करता है उसको हटाओ, जो जनता के हित की बात करता है उसको हटाओ, जनता की गाढ़ी कमाई को अपने पर्सनल यूज के लिए खर्च करो। चार करोड़ जनता की गाढ़ी कमाई दे दो आप वकील को, और झुग्गियों में लोग पानी के नल के लिए परेशान हैं, पांच पांच घंटा पानी भर रहे हैं। फिर मनोज तिवारी तो सवाल करेगा, this is right to recall. लोगों को आपने कहा था
आपको लगता है, मैं बहुत सीधे तरीके से पूछता हूं, आपको लगता है Arvind Kejriwal को इस्तीफा देना चाहिए? मनोज तिवारी बतौर दिल्ली BJP स्टेट प्रेसिडेंट क्या कहते हैं?
हंड्रेड परसेंट इस समय उनको जनादेश वो खो दिए हैं, उनको इस्तीफा देकर के फिर जनता का वापस
मैंडेट लेना चाहिए।
मैंडेट लेना चाहिए।
आप अपने इस बयान पर कायम हैं?
<laughs> हम हमेशा कायम ही रहते हैं।
जी। चलिए अगला सवाल मेरा और आपकी स्टेटमेंट से है, मुख्यमंत्री का काम लोगों के जीवन में बदलाव लाना होता है, लेकिन केजरीवाल पहले ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने लोगों को धमकी दी, जनता ने जवाब दिया। धमकी धमकी दे रहे हैं आप, कह रहे हैं मुख्यमंत्री, कैसे?
धमकी दी ना, हाँ धमकी दिया ना। आप सोचिए, उनको कहते हैं कि अगर तो उन्होंने ही तो कहा, उन्होंने तो होर्डिंग लगाई, कोई हम छुपा के थोड़ी कहा, होर्डिंग लगाई, अगर BJP को एमसीडी में वोट दिया तो बिजली पानी का दाम बढ़ा दिया जाएगा।
वो तो जनता से बड़ा प्यार करते हैं।
बिजली पानी आप ही तो कहते थे बिजली हाफ करेंगे पानी माफ करेंगे, तो उस समय तो आपके पास है बिजली पानी पता है, तो BJP को एमसीडी में लाने से दिल्ली सरकार क्यों बिजली पानी का दाम बढ़ा देगी? इसका मतलब you are threatening people of Delhi. अंग्रेजी ठीक बोला ना?
You are threatening people of Delhi. आपने धमकी दी, तभी मैंने कहा था। देखिए, आप मेरा जितना होर्डिंग देखेंगे, किसी में हमने निगेटिव बात नहीं करी, क्योंकि Arvind Kejriwal जी वो निगेटिविटी की हद में है और मनोज तिवारी दिल्ली BJP president BJP positivity के हद में।
लेकिन लेकिन मैं आपको दिल्ली हाई कोर्ट का एक वक्तव्य याद दिलाना चाहता हूं।
सर, सर
दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला था कि कूड़े के ढेर पर है दिल्ली। क्या अब दिल्ली अब कूड़े के ढेर पे नहीं रहेगी? ये वादा करते हैं मनोज तिवारी, क्योंकि अब तीनों एमसीडी में आप हैं और प्रचंड तरीके से हैं, सारे कॉर्पोरेटर भी आप लोगों ने बदल दिए।
देखिए, कूड़े के ढेर पे दिल्ली नहीं रहनी चाहिए, लेकिन क्या ये जिम्मेदारी दिल्ली के मुख्यमंत्री की नहीं होनी चाहिए? दिल्ली का बजट अड़तालीस हजार करोड़ रुपया है और उसमें एमसीडी का हक नौ हजार करोड़ है और दिल्ली सरकार के थ्रू पैसा जाता है। कितना मिलता है एमसीडी को? मात्र अट्ठाईस सौ करोड़। जिस डिपार्टमेंट के नौ हजार करोड़ में से आप बासठ सौ करोड़ नहीं देते हैं और इस नियत के साथ दस साल से नहीं दिया जा रहा है, एक मिनट कंप्लीट करिए, नियत देखिए कितनी गंदी है।
जी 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 जी।
जब नहीं देंगे तो सफाई कर्मचारियों को वेतन नहीं मिलेगा, उनके बच्चे भूखों मरेंगे, तो वो लोग दुखी होंगे, वो लोग कूड़ा फेंकेंगे, तो दिल्ली की जनता BJP से नाराज होगी। आप दिल्ली की जनता को पिन चुभा करके आप राजनीति चमकाना चाहते हो, ये बहुत गिरा हुआ सोच है। और मैं आपको ये बत, आज बता सकता हूं, अब हमने तय किया है कि नौ हजार करोड़ रुपया अगर थ्रू दिल्ली मिलता है तो ठीक, नहीं तो हम केंद्र सरकार से कहेंगे ये नेशनल कैपिटल टेरिटरी है, एमसीडी को उसका हक डायरेक्ट दिया जाए और हम ये करके दिखाएंगे।
जी जी। मैं आ, आपने आपने कैंपेन के दौरान आप, हाँ बिल्कुल आप रखिए, रखिए, बिल्कुल रखिए।
मैं पैर ऐसे रख सकता हूं?
आप, आप मोटरसाइकिल पे घूम रहे थे और महेश गिरी के पीछे बैठे हुए थे बिना हेलमेट के, क्यों ऐसा क्यों करना पड़ा आपको?
हाँ जी जी, वो वो मेरे से गलती हो गई, मैं सॉरी। मैं, हम लोग जहां पे थे वहां गलियों से हमको निकल के अगले वार्ड में जाना था, पब्लिक बहुत रश हो गई थी, तो हम लोग, हाँ पटपड़गंज में, तो हम लोग वहां से चूंकि और वार्ड में जाना था, दो सौ बहत्तर वार्ड कवर करने थे, तो जल्दी निकलने के लिए हम खुद निकल के हमने बोला महेश भाई को, कह रहे महेश भाई जल्दी आओ, कोई बाइक लाओ, तो हेलमेट भी नहीं मिला।
जी। अच्छा केजरीवाल, अच्छा केजरीवाल के हाथ में पुलिस नहीं है फिलहाल, Arvind Kejriwal के हाथ में, नहीं तो आपको अरेस्ट करवा देते हैं।
मैं सबसे प्रार्थना करना चाहता हूं, नहीं हम लोगों ने, हमने, हमने सौ रुपया का चालान भी कटवाया। हम आपसे प्रार्थना करने चाहते हैं, वो हमारी गलती थी, बिना हेलमेट के बिल्कुल गाड़ी पे नहीं बैठना चाहिए। हम आपसे सबसे प्रार्थना करते हैं,
जी चलिए, आपने, आपने माफी मांगी और पूरी पब्लिक के बीच में मांगी, ये आपका बड़प्पन है।
इतने ही वो सब कर लेते तो अच्छा हो जाता।
जी।
कैसा?
मैं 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 एक मैं अब मैं अब एक ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, लेकिन ब्रेक के बाद आपके लिए एक बड़ा सरप्राइज है, बड़ा सरप्राइज है आपके।
Arvind Kejriwal आ रहे हैं क्या?
हैं? अब देखिए ब्रेक के बाद देखते हैं क्या सरप्राइज है आपके लिए। एक सरप्राइज हमने तैयार करा है। एक ब्रेक के बाद बड़ा सरप्राइज देते हैं मनोज तिवारी को और जनता को जो इस समय हमें लाइव देख रही है। एक बड़ा सरप्राइज तैयार है ब्रेक के उस पार। Welcome back, आप देख रहे हैं Aar-Paar की टक्कर और मेरे साथ टक्कर लेने के लिए आज मनोज तिवारी यहाँ मौजूद है, जिनसे हम बहुत सीधे सवाल पूछ रहे हैं जनता के बीच से। लेकिन मेरे पास एक बड़ा सरप्राइज है। मनोज तिवारी तैयार है आप सरप्राइज के लिए? बुला लूं सरप्राइज को? अरविंद केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल नहीं है, Arvind Kejriwal नहीं है, लेकिन कौन है आपको उनकी आवाज सुनाते हैं।
नहीं, अब ज्यादा मेरी धड़कन। <laughs> अच्छा,
जी बुलाऊं उनको? मैं मैं बुलाना चाहता हूं आपके बहुत अच्छे दोस्त को, आपके बहुत अच्छे साथी को और उस साथी को जिस साथी ने आपका इस एमसीडी चुनाव में खूब साथ निभाया है। प्लीज आइए आप।
जैसे दौड़े रेलगाड़ी जी, ओ जैसे दौड़े रेलगाड़ी जी, BJP दिल्ली के इंजन बने मनोज तिवारी जी, BJP दिल्ली के, BJP दिल्ली के इंजन बने मनोज तिवारी जी, BJP दिल्ली के। लो मैं आ गया।
आपने
मेरे साथ मौजूद हैं हंसराज हंस साहब। कैसा लगा सरप्राइज आपको?
आपने इतने सुंदर इंसान को बुलाया, वो जितनी रूहानी उनकी आवाज़ है वैसे ही उनका रूह है। बट मैं इनका इतना पुराना फ़ैन हूँ कि जब ये कुछ गाने इनके हिट होते थे तो हम लोग तुरंत उस गाने के धुन पे Bhojpuri में गाना बना लिया करते थे। <laughs>
तो पंजाबी गाने आप गाइए, और अगर ऐसा हो ये पंजाबी गाना गाए और आप उसका Bhojpuri वर्जन गा दे तो?
आजकल तो हम पंजाबी गाने लगते हैं, भैया Bhojpuri गाने लगते हैं।
अच्छा, तो ऐसा कर दीजिए फिर,
<laughs>
ऐसा कर दीजिए।
हाँ जी।
हंसराज जी शुरू करिए आप।
इन्होंने एक गीत गाया एक दिन, इनका बहुत ही फेमस गीत है वो,
जी जी।
नित खैर,
हाँ, नित्य खैर मंगदा।
नित खैर मंगा सोहणिया मैं तेरी, दुआ ना कोई होर मंगदी। नित खैर मंगा सोहणिया मैं तेरी, दुआ ना कोई होर मंगदी।
सब देखता नरेंद्र मोदी ओरी,
सब देखत नरेंद्र मोदी होरी, दुआ ना कोई होर मंगदी।
दुआ ना कोई होर मंगदा। नित्य खैर मंगा सोहणिया मैं तेरी, दुआ ना कोई होर मंगदी।
खैर मंगा सोहणिया मैं तेरी, दुआ ना कोई होर मंगदी।
जी।
ये तो कमाल है ना, देखिए हमने भोज
नहीं नहीं, आपकी आपकी जुगलबंदी दिख रही है। तो
ये जुगलबंदी क्या जब मिले हो रूह तो लफ्जों की बंदिशें क्या है, बदल तो खाक ही होने हैं, रंजिशें क्या है।
वाह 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 वाह।
ये तो रूह मिले। मैं तो चाहता हूं सबकी, जिस प्रकार से आज नरेंद्र मोदी
एक और एक एक और शख्स से आपकी जुगलबंदी बहुत मिलती है।
किससे?
मैं वो इस पार्टी में नहीं है, वो इस पार्टी में नहीं है, वो उस पार्टी में है, आम आदमी पार्टी में, Kumar Vishwas. <laughs> Kumar Vishwas, उससे भी आपकी जुगलबंदी बहुत मिलती है। क्या उनको भी मैं तीसरी चेयर लगा लूं, वो आने वाले?
अरे ऐसा मत करो।
मैं पूछ रहा हूं आपसे, मैं तीसरी कुर्सी लगाऊं, आने, आने वाले हैं वो?
<laughs> नहीं देखिए, हमारा तो नरेंद्र मोदी जी के नीतियों पे चलने के लिए जो भी आएगा हम उसके लिए कुर्सी क्या दरी भी बिछा लेंगे सर।
उन्होंने अभी उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है Kumar Vishwas ने, उस इंटरव्यू में कहा है कि आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं से और लोगों से दूर हो गई, इसलिए हार हो गई।
हाँ, हाँ, सच्चा आदमी है, सच्ची बात कह रहा है।
हाँ
Kumar Vishwas भाई अगर ऐसी बात बोले हैं तो ये सच्चाई है, क्योंकि आम आदमी पार्टी तो लोगों को, आम लोगों को, गरीबों को, मजलूमों को, सबको जोड़ के आशा दिखाई थी। और आज स्थिति यह है, मैंने कई बार अध्यक्ष बनने के बाद मैंने दस बार कहा होगा, Arvind Kejriwal जी आप पंजाब से आइए, आप कहीं भी मेरे साथ, आप कहीं झुग्गी में बैठिए, कहीं नॉर्थराइज कॉलोनी में बैठिए, कहीं पॉश कॉलोनी में बैठिए, गांव में चलिए, खेड़ा कला गांव चलिए, नजफगढ़ चलिए, मुंडका चलिए, बदरपुर चलिए, कहीं तो चलिए। तो बोलते हैं कि ना हम ना आएंगे।
अब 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 मैं अब मैं बिल्कुल एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है इस मुल्क के अंदर, क्योंकि आपने बोला हम सब एक हैं, लेकिन इसी मुल्क का एक भाग है कश्मीर, वहां पर एक जवान के साथ लात चली, थप्पड़ मारा गया और उसकी हेलमेट तक को गिरा दिया गया। इसी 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 मुल्क में हुआ। जब वो विजुअल्स देखे सोशल मीडिया में, जो विजुअल्स आए, उसके बाद मनोज तिवारी आपका रिएक्शन क्या था?
देखिए अभी आपने सवाल किया ना, हर व्यक्ति शांत है, यहाँ पे सौ व्यक्ति बैठे हैं इस हॉल में और ऐसा लग रहा है कि पिन ड्रॉप साइलेंस। ये क्या है? यह स्तब्धता है भारत की। जब मैंने वो वीडियो देखा, मैं देखा इधर सैनिक को इधर मारा और सैनिक के हाथ में बंदूक थी, हाँ, वो चाहता ना तो एक बार में सबको गिरा देता, जो भी होता, लेकिन उसका पेशेंस लेवल मैं देख रहा था उस वीडियो में।
ए के फोर्टी सेवन।
नारा क्या लग रहा था? हम छीन के लेंगे आजादी। उसका हेलमेट उठाया, ये मारता है और वो जवान कुछ नहीं करता है, वो इधर लगा तो भी जा रहा है, क्योंकि उसका भाव क्या था?
कि बेटा मैं आतंकवादियों को मारने के लिए बंदूक हाथ में लेके इधर तैनात हूं, भटके हुए भाइयों को नहीं। लेकिन मुझे दुख इस बात का होता है कि वही नारा जब जेएनयू में लगा तो उसका समर्थन करने Arvind Kejriwal और राहुल गांधी पहुंच गए। हमें दुख हो रहा था, इन लोगों को निकल के एक बार देखना चाहिए था। वो जो इधर लगा ना जिसको, तो मैं क्या, मेरे देश का कितना व्यक्ति रोया होगा। उस, वो सैनिक नहीं मरा रहा था, वो भारत का एक सिपाही था, भारत का एक, एक भारत की पेशेंस की, वो पेशेंस का परिचय था। तो मैं बार-बार कहता हूं ना कि नीयत कैसी है इसको देखने की जरूरत है। वही नारा लग रहा था ना, ऐसा नारा कहीं भी लगे क्या आप उससे रिलेट करना चाहोगे? कोई रिलेट नहीं करेगा।
क्या आपको लगता है इन, इन लोगों को समर्थन मिलता है इसीलिए ये बार बार इस तरह के काम करते हैं, जो बात आपने अभी कुछ देर पहले कही?
जी, मैं यही बोलना चाहता हूं।
लेकिन इसको बोलने की आजादी के साथ जोड़ा जाता है। आप भी कलाकार हैं, बोलने की, आप नेता बनने से पहले, सांसद बनने से पहले, दिल्ली BJP प्रेसिडेंट बनने से पहले तो अभिनेता थे। बोलने की आजादी तो आपको तब भी थी और अब भी है।
तो बोलने की आजादी का मत
क्या आपको लगता है बोलने की आजादी के नाम पर मुल्क को कोई बांटने के काम करेगा उसको सहना चाहिए?
बिल्कुल नहीं सहना चाहिए, सहना चाहिए मेरे भाई बहन। बोलने की आजादी है, लेकिन क्या देश तोड़ने की आजादी है? आपने जब भी आप अपनी राजनीति के चक्कर में आप जाकर के ऐसे नारों का समर्थन करते हो, आप ऐसे नारे लग गए, आपको जाने की क्या जरूरत है? आप जांच की मांग करो, जांच होने दो, वहां क्या होता है। बट आपने तो कुछ सोचा नहीं, आज वही नारा लगा करके हमारे सिपाही को इधर मारा गया। वो भी किसी मां का बेटा है, वो भी इस देश का एक बच्चा है। और उसका, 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 उसका पेशेंस देखिए।
आप भावुक हो रहे हैं।
सब लोग कहते हैं नेता लोग ना कि वहां पे लोग हैं जो सेना के जो जवान हैं हमारे, वो दादागिरी करते हैं। वो दादागिरी थी मेरे भाई। वो सीन देखने से पहले मेरे जैसे लोग सोचते थे यार इससे बढ़िया ये जीवन समाप्त हो जाए, पहले मेरे को थप्पड़ लगे इधर। वो लोग ही है जब बाढ़ आती है तो वो सबको लेकर के बचाते हैं
हाय हाय।
और वो थप्पड़ खाते हैं। उसके बाद कोई उसका समर्थन करता हो कभी भी। मैं, मेरा उद्देश्य ये है कि नीयत स्पष्ट रखो। हमारा देश 125 करोड़ लोगों का देश है, किसी भी गुंडे को किसी भी तरह से किसी बात की आजादी नहीं मिलनी चाहिए।
लेकिन हमारे देश के नेताओं को जब वो ऐसा समर्थन दिल्ली की राजधानी में हम छीन के लेंगे, आजादी का करेंगे, तो हमें ऐसे दृश्य देखने को मिलते हैं और हम हाथ धरे बैठे रहते हैं। तभी सर्जिकल स्ट्राइक की जरूरत पड़ती है जो भारत करता रहेगा।
बिल्कुल, ये जो दौर था ये काफी भावुक हो गया, ऑडियंस में भी कुछ लोग भावुक हो गए इस पूरी बातचीत के अंदर। लेकिन अब मैं इस दौर को दूसरी तरफ लेके जाना चाहता हूं। मेरे साथ ऑडियंस भी है जो कि सवाल पूछना चाहती है। क्या सवाल है आपके?
ट्रिपल तलाक के मुद्दे पे आपकी क्या राय है?
और
तीन तलाक के मुद्दे पर आपकी क्या राय है?
ट्रिपल तलाक एक मानवता पे धब्बा है। जिसको साथ रहना है रहेगा, जिसको नहीं रहना है नहीं रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं कि आप एकदम यूँ सेकेंड्स में आपको सिर्फ अधिकार हो कि आप अपना रिश्ता तोड़ लें, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये एक नारी के साथ अन्याय है, इसके खिलाफ हमने, हमारी पार्टी ने आवाज उठाई है। और मैं समझता हूं कई देशों में ऐसा कोई इसको ना, कोई इसको धर्म से जोड़ दे रहा है। कई देशों में जहां हमारे मुस्लिम भाई बहन रहते हैं वहां ट्रिपल तलाक नहीं चलता है। अलग होने के लिए लीगल, लीगल प्रोसेस है, आप जाइए, थोड़ा सा केस होगा, थोड़ी छानबीन होगी, थोड़ी काउंसलिंग होगी, उसको एक रखने की कोशिश की जाएगी, नहीं होगा तो फिर हम, स्वतंत्रता है भाई, लेकिन ऐसा नहीं कि पता चले कि किसी से गिलास का पानी छूट गया और तलाक हो गया।
जी, कुछ और सवाल, छोटा सा सवाल बताइए।
सर मैं ये जानना चाहता हूँ कि अब UP में भी BJP है, दिल्ली में भी BJP है, सेंटर में भी BJP है, तो क्या राम मंदिर के बारे में कुछ मतलब BJP करेगी?
देखिए, अब तो राम मंदिर कानून के कोर्ट में है ना, संविधान के दायरे में है। सम, अभी कोर्ट ने कहा कि आप लोग आपस में करिए, तो इसका जो भी हम हर हाल में चाहते हैं कि हमारे देश की जो कौमी एकता है उसको चोट न पहुंचे, तो इसलिए हमने अब बात करना भी शुरू कर दिया है।
जी, लेकिन लेकिन राम राम मंदिर को लेकर ऐसा ऐसा लगता है कि BJP में एक कंफ्यूजन है कि क्या राम मंदिर पर क्या स्टैंड ले।
क्या नहीं, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं है। मुद्दा कोर्ट में जब है,
कांग्रेस कहती है कि BJP का एक ही नारा है, सौगंध राम की खाते हैं, मंदिर वहीं बनाएँगे, लेकिन तारीख कभी नहीं बताएँगे।
नहीं नहीं नहीं, देखिए ये बिल्कुल ना BJP को कोई लांछन तो लगा नहीं सकते आप, तो ऐसे ही एक दो मुद्दे पे खींचने की कोशिश होती है कि राम मंदिर बने, ये देश के दुनिया के सभी जो लोग राम जी को मानने वाले हैं सबके हृदय में इच्छा है, उसको भारतीय जनता पार्टी ने आगे रख के लड़ाई लड़ी, कुछ उसमें गलतियाँ भी हुई होंगी।
कुछ आजकल तो कुछ मौलाना भगवान राम के पैदा होने का सबूत मांग रहे हैं।
अब देखिए, जब खुद के ही पैदा होने का सबूत लोगों के पास नहीं है तो फिर <laughs>
जी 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 जी, चलिए चल, जी जी
माफी चाहता हूं, पता नहीं पता नहीं मैंने क्या बोला, इन लोगों ने क्या अर्थ लगाया।
जी, चलिए, कुछ लोगों को एक जानकारी नहीं होगी, लेकिन मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहता हूं कि आ, मैं आपसे सवाल भी पूछना चाहता हूं। आपने गोरखपुर से चुनाव लड़ा है और योगी आदित्यनाथ के खिलाफ चुनाव लड़ा है, ये बहुत लोग कम जानते होंगे समाजवादी पार्टी से।
हाँ, आप याद दिला दीजिए। और
<laughs> मैं आपसे जानना चाहता हूं, अब आपकी जब वो UP के मुख्यमंत्री बन गए तब मुलाकात हुई उसके बाद?
मैं गया था उनको शपथ दिलाने, जब उनको शपथ दिला रहे थे तो हम साथ में थे।
जी,
हमने 107 सभाएं करी हैं उत्तर प्रदेश में और मैं उनको बहुत ही सम्मान से देखता हूं। और ये सम्मान मेरा तब और बढ़ गया था जब हम चुनाव लड़ने गए ना, तो दो दिन में ही मुझे पता चला कि ये तो मैं हारने वाला हूं, <laughs> क्योंकि योगी जी इतना लोगों के दिलों में अपना घर बनाए हुए हैं। अब मैं कोई नेता होता तो था नहीं, हम और अमिताभ हम अमिताभ बच्चन शूटिंग कर रहे थे उस समय, और वो अमिताभ बच्चन जी के साथ वो अमर सिंह जी थे, वो मुलायम सिंह जी के साथ ही थे, और मुझे कहे कि चलो, तो मैंने अमिताभ बच्चन जी को देखा कहाँ ले जा रहे हैं, तो अमित भैया को मैंने देखा, अमिताभ बच्चन जी को मैं भैया बोलता हूँ, मैंने कहा भैया, तो बोले उस चुप हो गए, कुछ बोल ही नहीं रहे हैं।
आप बन गए नेता, आप बन गए नेता।
तो मैं अमिताभ बच्चन जी के दोस्त थे अमर सिंह, मैं कौन ना करता, मैंने कहा चलो किधर चलना है, चले गए। लेकिन मैं जब वहां गया चुनाव लड़ने, सच बताऊं आपको, तभी मुझे समझ में आ गया था कि <clears throat> Yogi ji लोगों के दिलों में जगह बनाए हैं और जिसको आगे जनसेवा करनी है उसको योगी जी की तरह दिलों में जगह बनानी पड़ेगी।
वाह।
चलिए, अब आप अब आप पूरे नेता बन गए या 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 फिल्मी लाइफ, टीवी की लाइफ याद आती है क्या आपको?
मेरा कोई भी
लगता नहीं है कि वहां पर थोड़ा आराम ज्यादा था, यहां काम ज्यादा है?
नहीं, बहुत आराम था वो तो। अगर अगर आपको सुपर स्टारडम मिल जाता है तो फिर पूछना ही कुछ नहीं है। प कहिए तो तक पानी आ जाता है, छ कहिए तब तक छाता आ जाता है, आ कहिए तब तक आराम कर लिए लोग कहते बंद करो शूटिंग। अब क्या है, जनता के हिसाब से उठना है, जनता के हिसाब से सोना है, जनता के हिसाब से काम करना है। तो निश्चित रूप से ये जीवन कठिन है, लेकिन जब मैं किसी झुग्गी में जाता हूं और कोई बहन बोलती है कि हमारा पेंशन रुक गया है, मैं उसका कागज लेता हूं, चार दिन के अंदर पेंशन शुरू करा देता हूं, तो मुझे लगता है मुझे पूरा गंगा नहाने का लाभ मिल जाता है।
जी। हाँ हाँ, हंस हंसराज हंस हंसराज हंस साहब, मनोज तिवारी और आपकी दोस्ती है, मैं आपसे जानना चाहता हूं, इनको आप पूरा नेता मानते हैं या अभी भी आपको लगता है फुल नेता नहीं है ये?
देखो, <clears throat> मैं जब मैं खुद पॉलिटिक्स में नहीं था, ये भी नहीं थे, हम शोज़ के दौरान मिलते थे।
जी जी
लखनऊ में एक बार मिले, जब भी हम मिले मुझे ये खुशबूदार शख्सियत लगी, अंदर और बाहर से पाकीज़ा रूह लगी। तो जो अच्छा इंसान है वो कहीं भी जाएगा। महात्मा बुद्ध को उन पूछा था ना एंड पे कि अब आप स्वर्ग सुधार रहे हैं तो आप स्वर्ग में जाओगे। उन्होंने जवाब दिया था कि आप अपना फिक्र करो, मैं जहां भी जाऊंगा स्वर्ग ही हो जाएगा। तो ये अच्छा बंदा, जो अच्छा आर्टिस्ट है, अच्छा इंसान है, वो पॉलिटिक्स में रह के भी डर्टी पॉलिटिक्स नहीं करेंगे। इसीलिए मैं, मैंने कहा दुनिया जहान के काम एक पासे, एक आर्टिस्ट, एक फनकार, एक आला इंसान, डीएमसी जो, जो, जो भी इलेक्शन है, सर धड़ की बाजी है।
जी, आपको लगता है इस देश में डर्टी पॉलिटिक्स, डर्टी पॉलिटिक्स कर रहा है कौन? कौन कर रहा है डर्टी पॉलिटिक्स इस मुल्क में?
मतलब जो तो मोदी साहब को मानते वो तो सबका साथ सबका विकास करने में विश्वास करते हैं। कुछ लोग हैं जिनको, वो फिर अब, अब बुरी तरह फेल भी हो रहे हैं।
जी जी जी, मैं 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 ब्रेक लेता हूं और ब्रेक के
पर मैं, मैं अर्ज कर देता हूं, फिर भी एक मशवरा है कि मिट्टी है तो पल भर में बिखर जाएंगे हम लोग, मिट्टी है तो पल भर में बिखर जाएंगे हम लोग, खुशबू है तो हर दौर को महकाएंगे हम लोग, हम रूहे सफर हैं हमें नामों से ना पहचान, कल और किसी नाम से आ जाएंगे हम लोग, कल और किसी।
जी मैं मैं ब्रेक ले लेता हूं और ब्रेक के अगले दौर में मनोज तिवारी साहब के साथ एक रैपिड फायर राउंड भी हम करेंगे और सीधे सवालों के सीधे जवाब देने के लिए जाने जाते हैं मनोज तिवारी। ब्रेक के बाद उनसे उन्हीं सीधे सवालों पर सीधे जवाब देने लेने की पूरी कोशिश करेंगे एक छोटे से अंतराल के बाद। आप देखते रहिए Aar-Paar की टक्कर।
सुकमा के शहीदों के लिए दो लाइनें सरकार।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
प्लीज भैया, प्लीज भैया,
जो घर से गए और ना लौटे, जो घर से गए और ना लौटे, मेरा प्रणाम शहीदों को। जो मिट दे, जो मिट गए देश के लिए, जो मिट गए देश के लिए, मेरा सलाम शहीदों को, मेरा प्रणाम शहीदों को। जो भर्ती सेना में हुए और कहीं भी हो सकते थे, जैसे हम सारे सो जाते हैं वो चैन से भी सो सकते थे। वो हम निश्चिंत हो कि पूरा हिंदुस्तान सो जाता है, वो हमारे लिए जागते हैं। सारे त्योहार वो नहीं मना सकते। जो जो भर्ती सेना में हुए और कहीं भी हो सकते थे, जैसे हम सारे सोते हैं वो चैन से भी सो सकते थे, लेकिन वो देश प्रेमी थे, लेकिन वो देश प्रेमी थे। कहाँ आराम शहीदों को, कहाँ आराम शहीदों को, मेरा प्रणाम शहीदों को, मेरा सलाम शहीदों को।
बहुत बहुत शुक्रिया। कोहली साहब हैं जो कि एक्टर है और अ, अ, अभिनव कोहली साहब भी हैं हमारे साथ बने हुए, और जो खुद एक्टर हैं और इनकी वाइफ भी बहुत फेमस एक्टर है श्वेता तिवारी, जो बिल्कुल वो मेरे साथ है।
अरे अभिनव कोहली। जी जी जी। हाँ, श्वेता तिवारी, श्वेता तिवारी।
कोहली साहब आप बताइए, आप तक माइक पहुंचता है, आप, आप मुझे बताइए मनोज तिवारी को आप कितने टाइम से जानते हैं, पहले तो ये बताइए आप।
बाप रे, इतने साल हो गए, याद भी नहीं कितने सालों से जानता हूँ। आठ नौ साल तो हो ही गए कम से कम।
और
तो आपको क्या लगता है ये जी?
इनको चार महीने का बेबी है भी, बेबी हुआ है, इनको बधाई दो, ताली हो जाए। कैसी है श्वेता? आई हुई थी।
तो, तो आप मुझे बताइए ये नेता बेहतर थे या अभिनेता बेहतर थे?
दोनों ही बहुत अच्छे। इससे अच्छा क्या हो सकता है कि अब देशवासियों के लिए ये एक ऐसी पोजीशन पे हैं जहाँ कुछ कर सकते हैं। पहले देशवासियों को उन्होंने खुशियां दी, सुपरस्टार तो हमेशा से थे।
आपको वो जो पुराने दिन है जब आप अभिनेता होते थे, वो दिन याद आते हैं कभी कभार इस दौरान में भी, या फिर कुछ टाइम निकाल लेते हैं? कोई फिल्म वगैरह कर रहे हैं अभी नहीं कर रहे? गाना तो आपने गा लिया, BJP के लिए गाना गा लिया, गाना गाने का शौक तो आपने अपना पूरा कर ही लेते हैं।
नहीं, मैं फिल्म मैं हाँ, गाना तो गाते रहता हूँ। मैंने शाहरुख खान के लिए गाना गाया, वो फैन फिल्म में उसका जो Bhojpuri वर्जन था मैंने गाया।
क्या, क्या था?
हाँ, फॉलो के नी ट्विटर वा पे, जोर देली फेसबुक वा पे, तोहरे खातिर गूगल वा के पछाड़ देली। हरे मिरर में संभाला तू, निंदियों में बुझाला तू, तोहरे लगनिया में पगला गईली। तू तो सोडवा के बोतल हम ढक्कन तोहार, तू कड़क मिठाई हम मक्खन तोहार, हमरे दिलवा के मोबलिया लाइफ टाइम ले पलन हो गए। ई दिलवा तोहरे जबरदस्त अब तो फैन हो गए, ई दिलवा तोहरे जबरदस्त अब तो फैन हो। देखो मैं नाचने भी लगता हूँ।
वाह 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 वाह।
जी नहीं, हंस साहब भी तालियां मार, मार रहे थे जब आप।
मेरी
मैंने तो कई गाना गैंग्स ऑफ वासेपुर में गाया।
जी जी।
हो जिया हो Bihar Ke Lala, जिया तू हजार साला, हर जिया हो दिल्ली के बाला, जिया दस हजार साला, हर जिया तू हजार, तनी नाची के तनी गाई के तनी सांस फुला के फूकत धूल उड़ाव है भैया भैया।
अब आपको और गाना पड़ेगा, जैसे जनता की ताली आ रही है, और गाना पड़ेगा।
नहीं, मैं कभी गाना छोड़ूँगा नहीं। मैंने 2014 में गाना गाया था कि भारत माता है पीड़ा में, ये सड़कों पे भीड़ पीड़ा की मूरत है, सारा देश पुकार रहा है अब मोदी की जरूरत। हमने अभी जो 23 तारीख को जो वोटिंग हुआ ना, तो मैं 24 तारीख को फिल्म का शूटिंग किया।
जी,
एक फिल्म आ रही है फरहान अख्तर की, लखनऊ सेंट्रल। तो फरहान ने मुझसे बोला कि मनोज भैया, मैं इस फिल्म में मनोज तिवारी का फैन हूँ, कहानी जो बनी है ना। तो मैंने कहा यार मेरे फैन हो, झूठ बोलते हो, मैं तुम्हारा फैन हूँ। बोला कि ना ना, हम तुम्हारे फैन हैं और एक दिन हमारा एक बार गाना शूट कर दो। तो मैं, मैं फरहान की फिल्म आ रही है लखनऊ सेंट्रल, और वो फिल्म शुरू ही होती है कि मनोज तिवारी का फैन है, एक स्ट्रगलर है, और वो मनोज तिवारी को अपना सीडी देना चाहता है, भाग रहा भाग रहा भाग रहा भाग रहा भाग रहा, इतनी भीड़ है कि मनोज तिवारी तक नहीं पहुंच पाता। मैं फिल्म कर रहा हूं सर, और देखिए जो बात हम छह महीना में कह सकते हैं ना, हम फिल्म के मार्फत तीन घंटे में कह सकते हैं।
तो उधर UP में सरकार बनी, उधर लखनऊ सेंट्रल फिल्म बन रही है।
अब हम फिल्म बना भी रहे हैं, आपको पता है कि नहीं?
और कौन सी बना
हमारी फिल्म एक मैंने बनाया, सबने देखी होगी, M S Dhoni untold story,
या
उसका मैं प्रोड्यूसर हूं उसका।
अब अब क्योंकि हम इस दौर में बात कर रहे हैं पॉलिटिक्स की भी, फिल्म्स की भी, सिनेमा की भी, लेकिन मैं एक अलग अंदाज में आपसे जवाब चाहूंगा इसका। राहुल गांधी को जब आप देखते हैं, जब आप उनको सुनते हैं, तो कौन सा ज्ञान ध्यान में आता है राहुल गांधी को देखकर, सुनकर, उनके बयानों को सुनकर?
आपको लगता है कि राहुल गांधी को देख करके गाना याद आ सकता है?
मैं आपसे पूछ रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं आपसे
वैसे देखिए, मैं ये मानता हूं कि नेता लोग ना आजकल बहुत ने, नेता बन गए। अरे नेता हो, इंसान हो, तुम लोगों की खुश खुशी के लिए जरूरत पड़े तो हंसो, कभी आपको दुख होता है तो रो। जैसे नरेंद्र मोदी जी, आप उनकी खिलखिलाहट भी देखते होंगे और सरेआम देश के सामने तकलीफ हुई है तो फफक के रोते हुए भी देखा। नॉर्मल इंसान की तरह बिहेव करो। इसलिए मैं थोड़ा सा अगर हास्य व्यंग के उस पे जाऊं तो <clears throat> मैं राहुल जी को जब देखता हूं तो मुझे एक ही गाना याद है, हम मुझसे शादी करोगी, मुझसे शादी करोगी, हम मुझसे शादी करोगी।
जी।
नहीं नहीं नहीं, शादी वादी कर लो यार, बहुत टाइम हो गया।
अच्छा, और आपने फेवरेट दोस्त Arvind Kejriwal को जब आप, आपको कि आपने Arvind Kejriwal के लिए एक पीछे बयान भी दिया था कि उनकी छप्पन इंच की जीप को पर, प्रमाण ना माने, छप्पन इंच की जीप है कुछ भी बोल देते हैं।
हम्म। क्या नहीं, वो मोदी जी से तुलना करते हैं हर बार। तो देश के लोगों ने कहा कि मोदी जी का छप्पन इंच का सीना है, जो भी काम कहते हैं कर देते हैं, वरना एक वन पेंशन दूंगा, दे दिया। किसानों को फसल बीमा योजना दूंगा, दे दिया। लोगों को सुरक्षा दूंगा, एक रुपया में दो लाख रुपया का बीमा दे दिया। लोगों को स्टार्टअप योजना दे दिया, घर घर गैस पहुंचा दी। तो अब Arvind Kejriwal क्या करें? तो उन्होंने कहा चलो तुम्हारे पास छप्पन इंच का सीना है तो मेरे पास छप्पन इंच की जीभ है, बोलते जाओ। जब बोला है कोई प्रमाण की जरूरत नहीं, बोलते जाओ बोलते जाओ। तो मैंने उस पे कई बार उनको कहा कि झूठ बोले कौआ काटे।
ये कैसा, ये पब्लिक को भी साथ में ला लिया आपने, मुझे लग रहा है।
नहीं, हम क्यों मिला रहे, पब्लिक साथ में तभी तो एक सौ इक्यासी गए सर।
अब अब आप आपने देखिए यहां भी पार्शियलिटी करी, Arvind Kejriwal के लिए पूरा गाना नहीं गाया आपने।
थोड़ा सूफियाना अंदाज में गा दो, सज्जन रे झूठ मत बोलो,
नहीं मैं खुदा के पास जाना है, न हाथी है न घोड़ा है, वहां पैदल ही जाना है, सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है, न हाथी है न घोड़ा है, वहां पैदल ही जाना है, सजन रे झूठ मत बोलो, भला की जय भला होगा, बुरा की जय बुरा होगा, वही लिख लिख के क्या होगा, वही लिख लिख के क्या होगा, यही सब कुछ चुकाना है, सब एमसीडी में चुकाना चुकाना।
हाथी है ना घोड़ा, वहां है ना घोड़ा, वहां पैदल है, खुदा के।
बिल्कुल आखिरी दौर की हमारी बातचीत है।
अभी तो आधा चुकाया, आधा भी थोड़ी देर बाद चुकाना है।
अच्छा चलिए एक एक आखिरी सवाल आपसे, आखिरी सवाल मनोज तिवारी साहब, क्या मैं मनोज तिवारी जो आने वाले दिनों में दिल्ली के CM पद के उम्मीदवार हो सकते हैं BJP के, उनसे बात कर रहा हूं?
क्या बोला भाई साहब ने?
सवाल पूछा मैंने, बताइए।
देखिए, मैं प्रदेश अध्यक्ष हूं और मैं लोगों के साथ हंसना मुस्कुराना चाहता हूं। मैं अपनी पहचान नहीं छोड़ना चाहता, क्योंकि मैं हंसूंगा तो लोगों को हंसाऊंगा, मैं मुस्कुराऊंगा तो लोगों को मुस्कुराहट उनके चेहरे पे लाना चाहूंगा। और मैंने कहा है कि झुग्गी झुग्गी जाना है, हर घर में दीप जलाना है, दिल्ली के बच्चों के चेहरों पर खुशियां बिखराना, हम चलेंगे संग जवानों के, हम चलेंगे संग किसानों के, राष्ट्रवाद की अलख जगाते दिल्ली के दीवानों के, जिसने जेब पे डाका डाला उसको सबक सिखाना है, अपनी दिल्ली को हो भैया ग्रीन हो बनाना।
वाह।
अब मेरा सपना है हमारी दिल्ली कूड़ा मुक्त हो,
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन चलते चलते हंसराज हंस, हंसराज हंस और आपकी जुगलबंदी में, आपकी और हंसराज हंस की जुगलबंदी में एक गीत हो जाए चलते चलते अपने व्यूअर्स और अपने फैंस के लिए।
क्योंकि मोदी जी का और सारी भाजपा का नारा है स्वच्छ भारत, तो स्वच्छ भारत तब होगा जब रूह को भी साफ करो, थोड़ा दिल को भी धोआ करो,
स्वच्छ भारत।
जी।
ठीक है? तो इसलिए मैं अर्ज करूंगा, ये संदेश है हम हिंदुस्तानियों का पूरी दुनिया के नाम, no drugs no war, no drugs, हाथ खड़े करके नो ड्रग्स नो ड्रग्स। हम वार तो नहीं चाहते, अगर कोई पंगा लेगा तो सर्जिकल स्ट्राइक तैयार है। <laughs> इसलिए ना नशा करो ना वार करो, करना है अगर तो प्यार करो।
आप, आप।
ना नशा करो ना वार करो, करना है अगर तो प्यार।
करना है अगर तो प्यार करो।
मुश्किल से मिलता है जीवन, क्या तुमको नहीं पता। ओए होए कर लो तौबा तौबा तौबा।